Happy new year guys. तो आज हम शुरू करेंगे Staphylococcus aureus. Today will be starting with bacteriology. ठीक है, तो फर्स्ट आपको पता होना चाहिए कि Staphylococcus aureus is a gram positive cocci. ठीक है, तो जनरली ये सबसे पहला चैप्टर होता है बैक्टीरियोलॉजी में because it is a very notorious organism. ये बहुत बार और बहुत जगह बहुत कॉमन होता है। ठीक है, so one of the thing is it is catalase positive. Okay, so you must be thinking what is catalase. Actually में क्या होता है, we have something known as peroxide. ठीक है, सो जब एच टू ओ टू को हम H two O and O two मतलब वाटर और ऑक्सीजन में कन्वर्ट करते हैं, so we require an enzyme this is known as catalase. तो स्टैफ के पास कैटलेज होता है, इस वजह से वो क्या करता है, जो भी फ्री रेडिकल्स है जो स्टेफाइलोकोकस को मारने के लिए बनाए जाते हैं हमारे इम्यून सिस्टम के द्वारा, उसको ख़त्म कर देता है। ठीक है, देन अगर हम इसके क्लस्टर की बात करें तो स्टैफ मतलब ग्रेप होता है, कोकस मतलब राउंड शेप होता है। तो ये अंगूर के गुच्छे जैसा होता है। एंड ये बिल्कुल अंगूर के गुच्छे जैसा क्यों होता है, बिकॉज जो इसका सेल डिवीजन है वो मल्टीपल प्लेन्स में होता है। जनरली क्या होता है, जब भी बाइनरी फिजन होता है तो दो सेल्स बनते हैं, फिर दो से चार। इसमें क्या होगा कि जब सेल्स बनेंगे वो एक दूसरे से अलग नहीं होंगे, उनके साथ ही रहेंगे एंड मल्टीपल प्लेन्स में होगा। ठीक है, it can be longitudinal, it can be transverse, it can be oblique. ठीक है, तो इसमें it is a Micrococcaceae family को बिलोंग करता है। We have staph and micrococcus, but we don't need to read about micrococcus at all. ठीक है, बहुत बार क्या होता है कि staph it is compared with strep. Strep दूसरा नंबर का ऑर्गेनिज्म है जो बहुत ज़्यादा कॉमन है स्टैफ के बाद। ठीक है, तो स्ट्रैफ और स्ट्रेप में एक बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंस होता है कि जो स्ट्रेप्टोकोकस है दैट इज़ कैटलेज नेगेटिव। ठीक है, अब ये क्या है, स्ट्रेप्टोकोकस मतलब chain, it is a linear chain. तो क्या होगा, ये अकर इन अ सिंगल प्लेन। ठीक है, देन हम स्ट्रेप बाद में पढ़ेंगे। You can see this division, this is important kind of. तो आप देख सकते हैं अगर ग्राम पॉजिटिव कोका है, हमें नहीं पता जब हमें सैम्पल मिलते हैं कि कौन सा बैक्टीरिया है। So we'll perform some test, so we'll go for catalase. ठीक है, सो uh, अगर catalase it is positive then it is staph. ठीक है, and if it is negative then it is strep. फिर हम स्ट्रेप को भी अल्फा बीटा या फिर गामा हेमोलिसिस के अकॉर्डिंगली डिवाइड कर देते हैं। ऑल राइट, सो आप ये एक चीज़ देख सकते हैं, जो स्टैफ है, ठीक है, दैट इज़ बेसिट्रेसिन रेजिस्टेंट। ठीक है, देन विरुलेंस फैक्टर्स की बात करते हैं स्टैफ ऑरियस की। So it has something known as cell wall factors. ठीक है, एंजाइम्स, टॉक्सिन्स एंड हीमोलिसिन। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताना चाहूँगी। जो स्टेफाइलोकोकस ऑरियस है वो गोल्डन कलर की कॉलोनीज देता है। ठीक है, इट इज़ कैटलेज पॉजिटिव। ठीक है, अब क्या होता है, स्टैफ की ना बहुत सारे स्पीशीज़ होती हैं। ठीक है, it can be epidermidis, it can be saprophyticus.
पर जो staph aureus है, हम बाकी किसके स्ट्रेन से कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं? वाया सम टेस्ट एक तो जो staph aureus है that is giving golden colour colonies ठीक है? कोई और स्टैफ गोल्डन कलर कॉलोनीज नहीं दे सकता है। ऑल राइट then ये क्या होता है? कोएगुलेस पॉजिटिव होता है। हम आगे पढ़ेंगे कोएगुलेस क्या होता है। ठीक है? सो कोएगुलेस जैसे आप देख सकते हैं this question is very important कि कोएगुलेस पॉजिटिव है कि नेगेटिव है और कौन सा टाइप का कोएगुलेस दिखा रहा है, ठीक है? सो this is this ठीक है? अदर कोएगुलेस पॉजिटिव है staph hyicus and staph intermedius but they do not give your golden colour colonies ठीक है? सो staph aureus में ये हो गया and it is beta haemolytic जो दूसरे हैं that are not beta haemolytic staph epidermidis and staph saprophyticus they are not your beta haemolytic ठीक है? Staph aureus क्या करता है? जब भी इसको मैनिटॉल पे ग्रो करते हैं, ठीक है? तो ये क्या करेगा? पिंक कलर देगा। इसका मतलब कि ये फर्मेंट कर देता है मैनिटॉल अगार को, ठीक है? <clears throat> Sorry ये येलो कलर देगा। क्योंकि ये मैनिटॉल को फर्मेंट करता है, इसलिए ये येलो कलर देगा और बाकी के सारे बैक्टीरिया जो भी स्टैफ स्पीशीज़ को बिलोंग करते हैं, वो सबके सब पिंक कलर देंगे, ठीक है? Then अब हम इसके विरुलेंस फैक्टर्स पे आ जाते हैं, ठीक है? सो विरुलेंस फैक्टर्स में सबसे इंपॉर्टेंट is protein A ठीक है? अब आप हमसे पूछेंगे क्यों? प्रोटीन ए क्या होता है? It is a protein ठीक है? इसके नाम में ही है, एक मेन विरुलेंट फैक्टर है। तो ये क्या करता है? इम्यूनोग्लोबुलिन से बाइंड कर जाता है उनकी एफ सी पोर्शन में। जनरली क्या होता है कि इम्यूनोग्लोबुलिन के पास एक एफ ए बी पोर्शन होता है और एफ सी पोर्शन होता है। अब जो ये एफ सी पोर्शन है, ये क्या करता है? बैक्टीरिया से बाइंड करता है, ठीक है, और जिसको रिकग्नाइजेबल बना देता है हमारे न्यूट्रोफिल्स मैक्रोफेजेस के लिए, ताकि वो इसको रिकग्नाइज कर सके। अब क्या होगा, अगर ये प्रोटीन ये एफ सी पोर्शन से बाइंड करेगा तो एफ सी या बैक्टीरिया से बाइंड नहीं कर पाएगा, तो हमारे जो इम्यून सिस्टम को नहीं पता चल पाएगा कि बैक्टीरिया कहाँ है। तो ये एक process that is known as opsonization उसको इनहिबिट कर देता है, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। अब ये क्या करता है, एक प्रोसेस करता है, एक फिनोमिना दिखाता है, that is co agglutination reaction. इसमें क्या होगा कि एफ सी पोर्शन से तो ये बाइंड कर गया, ये प्रोटीन है, ठीक है, और ये दूसरे इम्यूनोग्लोबुलिन के भी एफ सी एफ से भी बाइंड कर सकते हैं। क्या होगा कि एक प्रोटीन ए दो एफ, दो इम्यूनोग्लोबुलिन के एफ सी पोर्शन से बाइंड कर सकते हैं, इसलिए एक कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। इस कॉम्प्लेक्स में हमारे पास दो इम्यूनोग्लोबुलिन है, एक प्रोटीन ए है, and this is known as co agglutination reaction, ठीक है। क्या होता है, जब हमारा जो सोल्यूशन है उसमें जब सॉल्यूट्स बहुत पतले पतले होते हैं तो वो ईजिली मिल जाता है सोल्यूशन में। अब क्या हुआ कि जब हमारे सॉल्यूट्स हैं वो एग्रीगेट हो गए, ठीक है, तो वो हमें विजिबल हो जाते हैं, हमारे आंखों को विजिबल हो जाते हैं। This is the known as coagglutination reaction, ठीक है। This reaction is not important but the per se, क्योंकि ये बोल्ड में लिखा है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ।
Then as you know this is a gram positive bacteria, ठीक है। So it does not have LPS, it has peptidoglycan, वो तो हर बैक्टीरिया में ही होता है, ठीक है। We have teichoic acid, ठीक है। We have coagulase जो हम आगे पढ़ेंगे। Now we come to the extracellular factors, ठीक है। We have something known as alpha hemolysis. Alpha hemolysis मतलब क्या होता है कि अपने आसपास के जो भी आरबीसीज है उनको ख़त्म कर देता है। So we have alpha, beta, gamma and delta hemolysins in staph aureus, ठीक है। अब ये देखिए जो अल्फा है that is paradoxical. Paradoxical मतलब क्या है कि जब मैं इसको हीट करूँगी तो ये 70 डिग्रीज पे री इनएक्टिवेट हो जाएगा, पर जब मैं इसको 100 तक ले जाऊँगी then it will become active, ठीक है। तो क्या हुआ कि अगर मैंने इस बैक्टीरिया को 70 तक बॉयल कर दिया तो जो इसका टॉक्सिन है वो मर जाएगा, ठीक है। पर जब मैंने और ज़्यादा बॉयल करके मतलब और ज़्यादा हीटअप करके 100 पे ले आई then it will become activated, फिर से ज़िंदा हो जाएगा। This is paradoxical, ठीक है। Then we have beta hemolysis, ठीक है। आप इस फैक्टर्स अपने सब्जेक्टिव टेस्ट के लिए याद कर सकते हैं, but for staph aureus you should only remember protein A, this is only important in staph aureus, this factor, ठीक है। Then we have beta hemolysis, ठीक है। ये मेन होता है जो आरबीसीज को लाइज कर देता है, but you can see it only lyse the sheep RBC, it does not lyse human और rabbit RBC, and it shows something known as hot and cold phenomenon, जो हमारी अपूर्व शास्त्री में it is being defined, ठीक है, but this is not important, so we'll leave it. Then we have gamma, then we have delta. We have something also known as leukocidins और Panton Valentine toxin, ठीक है। It is associated with community acquired MRSA. मैं आपको बताऊंगी मार्सा क्या होता है, just you need to remember कि इसमें कुछ टॉक्सिन होता है जैसे पीवीटी टॉक्सिन, ठीक है। Then we have toxins that are related to the diseases, ठीक है। सो जो staph aureus है वो दो तरह की डिजीज़ कराता है। It can be either due to bacteria, bacteria खुद डिजीज़ करा रहा है, या फिर it can be to due to the toxins, ठीक है। सो हम बात करते हैं इसकी। आपको पता होना चाहिए कि जो staph aureus है that, uh, normally colonizes your nares, आपकी नाक में ये नॉर्मली फ्लोरा में प्रेजेंट होता है, ठीक है। सो, uh, now and जो ये डिजीज़ है सबसे कॉमन डिजीज़ ये तब कराता है जब कोई वायरल इन्फेक्शन हो। फॉर एग्जांपल किसी को वायरल इन्फेक्शन था, now he susceptible to catch other infections and तब उसको मोस्ट कॉमनली staph aureus होता है। So staph aureus most commonly presents as a secondary infection, it is never the primary और very less commonly is primary infection.
ठीक है। So we have something that is epidermo या एक्सफोलिएटिन टॉक्सिन, ठीक है। अब देखिए एक्सफोलिएट टॉक्सिन में आपको बस इतना याद रखना है कि it shows something that is known as scalded skin syndrome, ठीक है। It shows Nikolsky sign, epidermal layer separated. ये आप निकोल्स्की साइन याद रख सकते हैं। जनरली क्या होता है, जो स्किन है, ठीक है, उसमें क्या होती है, डर्मिस, एपिडर्मिस, एंड एपिडर्मिस में भी हमारे पास पांच लेयर्स होती हैं। ऑल राइट, सबसे नीचे होती है बेसालिस, स्ट्रैटम बेसालिस, फिर होती है stratum spinosum, then we have stratum granulosum, then we have stratum lucidum and then we have stratum corneum. ये टॉक्सिन क्या करता है, एपिडर्मिस की लेयर्स को बीच में से तोड़ देता है, वो सेपरेट हो जाती हैं, ठीक है। सो क्या होगा, जो बेसालिस है वो स्पाइनोसम से सेपरेट हो जाएगी, एंड जो ऊपर की जब लेयर सेपरेट हो जाएगी तो धीरे धीरे स्लॉग ऑफ, मतलब उतरने लगेगी अपने आप, ठीक है। This is scalded skin syndrome, ठीक है। जब ये न्यू बॉर्न में होता है और बहुत ज़्यादा सीवियर होता है तो राइटर्स डिजीज, राइटर्स डिजीज मतलब कि बहुत धीरे, बहुत जल्दी जल्दी स्किन उतर रही है, ठीक है। सो आप स्किन को ऐसे टच करेंगे वो आपके हाथ में आ जाएगी और वो धीरे धीरे करके पूरी बॉडी में से उतर रही है। And we have also something toxic, toxic epidermolytic syndrome, ठीक है, टी एन नेक्रोलाइसिस, ठीक है। This is a adverse reaction and it is a severe form of your Steven Johnson syndrome and it is only due to drugs, ठीक है। सो ये एडल्ट्स में होता है। इसमें क्या होता है कि जो लेयर्स है वो जल्दी से निकलने लग जाती है, जो स्किन है वो सेपरेट होने लगती है बॉडी से, ठीक है। Then we have enterotoxin. तो आपको पता चल गया कि जो पहली टॉक्सिक डिजीज जो हमारा staph aureus कराता है that is scalded skin syndrome. Then we come to the enterotoxin. Enterotoxin जैसे कि नाम में है एंटेरो, मतलब ये जीआईटी में हमारा फूड पॉइजनिंग करा देता है, ठीक है। And you need to know this that this food poisoning is very rapid in onset, ठीक है। वन टू सिक्स आवर्स में ही आपको क्या हो जाता है, फूड पॉइजनिंग के सिम्टम्स आने लग जाते हैं। बाकी अगर कोई बैक्टीरिया होता है, it can be any other bacteria like salmonella, entero, enterolyticus या फिर कोई और भी होता है, so they will take almost like one day और two day, okay. Even your cholera it can take two to three days to manifest. पर जो staph aureus है it only takes one to six hours, it is very very rapid. And इसमें क्या होता है, इसमें प्री फॉर्म टॉक्सिन्स होते हैं। जनरली जब आप staph aureus खाते हैं, आपके पेट में जाते हैं, तो एसिड न्यूट्रलाइज है, उसको मार देता है, ठीक है। सो staph aureus खुद से फूड पॉइजनिंग नहीं करा सकता। सो what will do, जिस खाने में, जिस खाने में ये है वहाँ पे टॉक्सिन्स बना देगा, ठीक है। जैसे ही आपके पेट में जाएगा बैक्टीरिया तो मर जाएगा, बट टॉक्सिन नहीं मरेंगे and they will cause the disease, ठीक है। And you need to know कि इस फूड पॉइजनिंग में वॉमिटिंग is predominant. आपको डायरिया के सिम्टम्स कम पर वॉमिटिंग के सिम्टम्स सबसे ज़्यादा दिखते हैं, ठीक है। So you get this. And इसमें ये भी है कि जो इसका ये enterotoxin that is heat stable, it does not destroys with the heat, ठीक है। So it causes food poisoning. So दूसरी हमारी टॉक्सिन रिलेटेड डिजीज़ है that is food poisoning. जो लास्ट हमारी टॉक्सिन रिलेटेड डिजीज़ है that is toxic shock syndrome, ठीक है। टॉक्सिक, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम में क्या होता है, एक टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है, उसका ही नाम भी वही है टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम टॉक्सिन, ठीक है। ये क्या होता है, जो इसका जो एल, जो इसकी मेम्ब्रेन्स होती है, जो इसका एक्सोटॉक्सिन होता है, ठीक है, वो ये रिलीज करता है, ठीक है। So it can lead to toxic, मतलब, शॉक कर देता है बॉडी में। सो शॉक के सिम्टम्स क्या हैं, you will have rash, fever, hypotension and most importantly multi organ failure, ठीक है। अब ये इतना वाइड रेंज में शॉक कैसे करा सकता है ये टॉक्सिन, क्योंकि ये क्या होता है, एक सुपर एंटीजन होता है। सुपर एंटीजन और एक नॉर्मल एंटीजन में बस इतना डिफरेंस होता है, जब एक एंटीजन बाइंड करता है तो अपने स्पेसिफिक टी सेल से बाइंड करता है, ठीक है। अगर ए टॉक्सिन है तो ए से बाइंड करेगा, बी है तो बी से बाइंड करेगा। पर सुपर टॉक्सिन क्या होता है कि वो किसी पर्टिकुलर टी सेल से बाइंड नहीं करता, टी लिम्फोसाइट से बाइंड नहीं करता, वो सबसे कर लेता है एक साथ। सो अगर ए है, ठीक है, तो it can bind with A B C D E F G, कितने भी कर सकता है। तो जितने ज़्यादा टी लिम्फोसाइट्स एक्टिवेट होंगे उतना ज़्यादा वो इन्फ्लेमेशन कराएँगे बॉडी में, और इतना ही हमारे पास उतना ही डिफिकल्ट इसको रोक पाना होगा। सो आप देख सकते हैं इसमें मल्टी ऑर्गन फेलियर है, मतलब एक साथ इतना ज़्यादा इन्फ्लेमेशन है कि पूरी बॉडी इन्वॉल्व हो गई है, ठीक है। So it is a super antigen, ठीक है। एंड इसका ट्रीटमेंट क्या है, it is clindamycin, it is been bolded, ठीक है। Then इसमें हम और भी देख सकते हैं एंजाइम्स, we have कोगुलेस जो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। It can have lipase, staphylokinase, hyaluronidase, these are not important, ठीक है। You can just remember their name. And this is very important कि टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम होता किस रीजन से है। The most common reason is use of vaginal tampons, ठीक है। और क्या हो सकता है, अगर फॉर एग्जांपल कोई फॉरेन बॉडी है जो बॉडी में बहुत देर से, बहुत लंबे समय से रह रही है, या फिर राइनोप्लास्टी करते वक्त जो गॉज है, जो कॉटन है वो मतलब, अ, नाक के अंदर रह जाए, जो गॉज है, I am sorry, जो गॉज है वो नाक के अंदर रह जाए, यानी कोई भी फॉरेन बॉडी अगर बहुत देर के लिए बॉडी में रह जाए, that can cause your toxic shock syndrome, ठीक है। Then we have something coagulase. अब इतनी देर से कह रहे हैं कि staph aureus it is coagulase positive, strep is not coagulase positive, मतलब कोagulase नेगेटिव, तो है क्या कोagulase? कोagulase कुछ नहीं है। जनरली क्या होता है, जब भी आप बॉडी में जाते हैं, कहीं पे भी अगर ट्रॉमा होता है तो वहाँ पे क्या बनता है, क्लॉट्स बन जाते हैं, ठीक है। अब staph aureus का मन होता है कि वो पूरी बॉडी में घूमे, ठीक है। अब क्या होता है कि अगर कहीं क्लॉट है तो वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, तो क्या करता है, कोagulase प्रोड्यूस करके उस क्लॉट को लाइस कर देता है, तो उसकी जो स्प्रेड है वो अच्छी हो सके, ठीक है। Now we have two types of coagulase. अब क्या होता है कि स्टैफ दो हथियार लेके घूमता है, एक तो वो अपनी सेल मेम्ब्रेन पे चिपका देता है, that is bound coagulase, और एक वो है जो वो पूरी अपने आसपास फैला देता है, that he can release into the environment, जो उससे बाउंड ना हो, that is free coagulase. तो बाउंड कोagulase को अगर मुझे डिटेक्ट करना है, I do something that is known as slide coagulase, ठीक है। स्लाइड कोagulase या फिर बाउंड कोagulase का दूसरा नाम होता है क्लम्पिंग फैक्टर, ठीक है। This is important, this difference, because ये आपके एग्जाम्स uh, में एक दो मार्क्स के लिए आ जाता है। Then we have tube coagulase, it is also again but due to free coagulase. अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये सी आर एफ रिक्वायर करता है, that is C reactive factor, या ठीक है, coagulase reactive factor in plasma. अब ये सी आर एफ क्या करता है, अगर ये फ्री कोagulase से बाइंड कर जाए तब ये अपना एक्शन कर पाएगा, पर जो बाउंड कोagulase है उसको सी आर एफ की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, कोagulase रिएक्टिंग फैक्टर की ज़रूरत नहीं है। तो जो बाउंड कोagulase है, ठीक है, वो इट अगर वो पूरी बाउंड्री कवर नहीं कर पा रहा है, मतलब कि वो दूर दूर तक नहीं फैल पा रहा है, तो उसको इसकी ज़रूरत नहीं है, पर ट्यूब कोagulase को सी आर एफ की ज़रूरत होती है। ऑलराइट, then हमने देख लिया कि staph aureus में क्या क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। Then we come to something that is very important, MRSA, ठीक है। अब इसमें क्या है कि कुछ चीज़ें हैं जो अभी तक हमने डिस्कस नहीं किया कि ये और क्या डिजीज़ कराता है। मैंने आपको बताया ना कि बैक्टीरिया है, ये एक तो टॉक्सिक लाइक डिजीजेस कराता है ड्यू टू टॉक्सिन, एंड खुद भी बैक्टीरियल लाइक डिजीजेस कराता है, ठीक है। First and foremost is it can cause pneumonia, ठीक है। जो निमोनिया ये कराता है कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे कॉमन कॉज निमोनिया का है स्ट्रेप निमोनिया, ठीक है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी, ठीक है। हर एज एज ग्रुप के लिए डिफरेंट निमोनिया कराने वाले ऑर्गेनिजम्स होते हैं, so you don't have to worry. आप याद रख सकते हैं कि या it can cause pneumonia, ठीक है। Then it can cause septic arthritis in adults, ठीक है, सेप्टिक अर्थराइटिस, ठीक है। एंड ये क्या करा सकता है स्किन पे ना, तो हमने देखा कि ये नेयर्स में है, ठीक है। एंड जो उसका सब्सिक्वेंट पार्टनर होता है स्टैफ एपिडर्मिडिस, उसके नाम में ये कि वो एपिडर्मिस में प्रेजेंट होता है। तो ये स्किन में क्या करा सकते हैं, कुछ फैंसी नाम मैं आपको बताऊंगी। This is impetigo, ठीक है। इम्पेटाइगो क्या होता है, हनी क्रस्टेड लीजन्स। कभी कभार क्या होता है एग्जाम्स में आपको कंफ्यूज करने के लिए वो लिख देते हैं हनी क्रस्टेड लीजन्स, कुछ नहीं होता। इम्पेटाइगो क्या होता है, एक अल्सर होता है, एक लीजन होता है, I am sorry not ulcer, it is a lesion जिसको, जिसके फूटने से सिरम बाहर आ जाता है, ठीक है। And then it crust to form honey like colour, ठीक है। Then we can have cellulitis, ठीक है। सेलुलाइटिस हम आगे स्टेप में पढ़ेंगे, जब भी स्किन का इन्फेक्शन होता है तो हम उसको लेयर्स के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं, ठीक है। अगर वो बहुत ही सुपरफिशियल है, ठीक है, it can be erysipelas, ठीक है। If it is deep, अगर वो डर्मिस के अपर लेयर को इन्वॉल्व कर रहा है then it can be cellulitis. अगर पूरा का पूरा डर्मिस इन्वॉल्व कर रहा है then it can be something else. अगर ये मसल को इन्वॉल्व कर रहा है then it can be myositis, dermatomyositis. There are many many things, ठीक है। सो एक तो हो गया cellulitis, then we can furuncles and carbuncles, ठीक है। Furuncles and carbuncles are same thing, they are the boils. And most importantly staph aureus can cause abscess, बहुत ही मोटे मोटे एब्सेस कहीं भी किसी भी बॉडी पार्ट में, it can be your buttocks, it can be your armpit, it can be arm, it can be face. ये एब्सेस बहुत कराता है। So you have to remember कि एब्सेस कराता है। आप सेकेंडरी चीज़ है लाइक सेप्टिक अर्थराइटिस, निमोनिया, ये बाद में याद कर सकते हैं, but you need to know कि it causes इम्पेटाइगो, ठीक है, एंड एब्सेस। हार्ट में ये क्या करा सकते हैं, एक्यूट एंडोकार्डाइटिस, ठीक है। एक्यूट एंडोकार्डाइटिस ऐसा कुछ नहीं है, इसमें क्या होता है कि जो इसके वॉल्व्स हैं, जो हार्ट के वॉल्व्स होते हैं, आपने पढ़े होंगे माइट्रल वॉल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व, तो उसके अंडर सरफेस में वेजिटेशन जो staph aureus है वो ग्रो करता रहता है, ठीक है। अब ये क्या होता है कि staph aureus की खास बात होती है कि राइट साइडेड इन्फेक्शन कराता है, मतलब ये ज़्यादा किसको इन्वॉल्व करेगा, ट्राइकस्पिड वॉल्व को रादर देन माइट्रल वॉल्व, ठीक है। एंड ये किस में देखा जाता है, आईवी ड्रग अब्यूजर्स में। Okay, so next is osteomyelitis. This is the number one cause of osteomyelitis, ठीक है। अगर किसी को ऑस्टियोमाइलाइटिस हुआ है, ठीक है, then it most commonly is due to staph aureus. Other organisms can also be the culprit, like we can have salmonella, अगर किसी को sickle cell anemia, it can be pseudomonas. बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं, पर most most common is your staph aureus, ठीक है। So we have discussed the disease due to bacteria, disease due to the toxin, ठीक है। एंड हमने टॉक्सिन्स की हर एक की वो भी देख ली थी कि toxic shock syndrome it is a super antigen, ठीक है। Then we have food poisoning, rapid onset, ठीक है। अब मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, कभी कभार क्या होता है एमसीक्यूज में ना वो क्वेश्चन में लिख देते हैं कि समवन हैड मीट, मेयोनीज और any fruit cream like product, ठीक है। तो वो कभी कभार इशारा कर देता है directly that it is due to staph aureus, ठीक है। किसी ने पोटैटो सैलेड खाया या फिर जो भी एमसीक्यूज होते हैं वो जनरली यही पैटर्न शो करते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं मार्सा पे। तो मार्सा क्या है, methicillin sensitive staph aureus. Generally क्या होता है कि जब पहली बार staph aureus आया था तो उसके लिए हम यूज़ करते थे पेनिसिलिन, पर पेनिसिलिन से staph aureus को रेजिस्टेंस होगी क्योंकि हम उसको इतना ज़्यादा यूज़ करते थे और इनकरेक्टली यूज़ करते थे, ठीक है। फिर अब staph aureus को ट्रीट करने के लिए we started to give a methicillin. Methicillin it is a variant of penicillin. Methicillin it is also known as पेनिसिलिनेज रेजिस्टेंट पेनिसिलिन, ठीक है। ये एक ऐसा पेनिसिलिन है जो अब staph aureus के, अ, रेजिस्टेंट मैकेनिज्म से और भी ज़्यादा एडवांस था, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि staph aureus को इससे भी रेजिस्टेंट हो गई। तो अब प्रॉब्लम ये है कि अब हमने पेनिसिलिन दी, रेजिस्टेंट हो गया, मेथिसिलिन दी, फिर रेजिस्टेंट हो गया, अब हम क्या दें, ठीक है। तो उसका हमारे पास आंसर था we can give vancomycin, पर आजकल देखा जा रहा है कि उसको वैंकोमाइसिन से भी रेजिस्टेंस हो गई है, ठीक है। तो अब हम उसके जगह हम क्या दे सकते हैं, नई चीज़ें भी दे सकते हैं, like we can give for linezolid, we can go for ciprofloxacin, we can go for clindamycin, we can go for many many things, ठीक है। बट दिक्कत यह है कि ये ड्रग्स जो हम यूज़ कर रहे हैं they are very very expensive, very very expensive, they can have side effects, ठीक है। अब क्या होता है, एमसीक्यूज में आपसे क्वेश्चन पूछते हैं कि एक बात बताओ, अगर पेनिसिलिन से रेजिस्टेंस हुई है तो कैसे हुई है। सो इसका आंसर सिंपल है कि पेनिसिलिन क्या करता है, जो बैक्टीरिया है ना उसके, अ, जो है, अ, एक, अ, वो, अ, जो उसकी बैक्टीरिया होती है ना, बैक्टीरिया की जो सेल वॉल है उसको क्रॉस लिंक करने वाला एक एंजाइम होता है, ठीक है। सो इस एंजाइम से बाइंड कर जाता है। उस एंजाइम को हम और क्या कहते हैं, हम उसको कहते हैं पीबीपी, ठीक है, पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन, ठीक है, या फिर, अ, it is also known as transferase. ये क्या कर देता है, लिंकेज बना देता है between the cell membrane of the staph aureus. तो इस वजह से staph aureus की सेल मेम्ब्रेन जो होती है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है, ठीक है। अब क्या हुआ कि उसने क्या किया, जो पेनिसिलिन था उसने बाइंड कर दिया उसके जो भी एंजाइम था पीबीबी से। अब वो क्या है, एक दूसरे से, मतलब कि जो उसकी सेल वॉल है क्रॉस लिंक नहीं कर पा रही, उसकी सेल वॉल इतनी वीक हो गई है कि वो ईजिली फट जा रही है और जो बैक्टीरिया मर जा रहा है, ठीक है। तो staph aureus ने क्या किया, इस पेनिसिलिन के अगेंस्ट एंजाइम्स बनाना शुरू कर दिया, that is known as penicillinase. Penicillin को तोड़ने वाला एंजाइम that is penicillinase. तो पेनिसिलिन पेनिसिलिन is failed, ठीक है। अब क्या हुआ, हमने क्या देना शुरू कर दिया, अब हमने ऐसा पेनिसिलिन बनाया जो पेनि-, जो पेनिसिलिनेज, ठीक है, या फिर बीटा लैक्टमेज से रेजिस्टेंट था, ठीक है, पर फिर से उसको रेजिस्टेंस मिल गई। अब क्या हुआ, जो ये मेथिसिलिन था वो पीबीबी से बाइंड ही नहीं कर पाया, पीबीबी ऑल्टर हो गया, पीबीबी का स्ट्रक्चर चेंज हो गया। तो अब मैं कोई सा भी पेनिसिलिन दूँ, चाहे वो पेनिसिलिनेज हो या फिर कोई भी बीटा ब्लॉ-, बीटा लैक्टमेज दूँ, ठीक है, जो भी सेल वॉल से बाइंड करता है, ऐसी कोई भी ड्रग जो सेल वॉल से बाइंड करती है उसको बीटा लैक्टमेज कहते हैं, एंटीबायोटिक, तो वो काम नहीं करेगा, ठीक है। एंड इसमें कौन सा जीन इन्वॉल्व है, P B B to A, या फिर आपको इसको याद रख सकते हैं मेक ए जीन। ये कभी कभार क्वेश्चन में पूछते थे कि कौन सा जीन है that has altered the P B B, penicillin binding protein, कि अब सारे के सारे बीटा लैक्टमेजेस इंक्लूडिंग पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन्स, सब के सब फेल हो गए हैं।
ठीक है, सो you got this. ठीक है, so you can see this is transpeptidase. I am so sorry, मैं इतनी देर से एंजाइम का नाम गलत बोल रही थी। The enzyme is transpeptidase. So penicillin binding protein is a transpeptidase. Transpeptidase का मतलब क्या होता है कि वो पेप्टिडोग्लाइकन की लेयर को क्रॉस लिंक करता है। ठीक है, तो अब देखिए इसमें साफ साफ लिखा है कि MRSA are resistant to all beta lactams. ऐसी कोई भी ड्रग जो सेल वॉल से बाइंड कर रही है टू किल द बैक्टीरिया वो काम नहीं करेगी। ठीक है, तो अब हम मार्सा को कैसे ट्रीट करें? ठीक है, वैंकोमाइसिन, पर हमने देखा कि वैंकोमाइसिन से भी रेजिस्टेंट हो गया ये। ठीक है, तो उसको कहते हैं वार्सा, वैंकोमाइसिन रेजिस्टेंट staph aureus. तो अब हम क्या देखते हैं, लाइनजोलिड। लाइनजोलिड आपके अपूर्व शास्त्री में एक लौती ड्रग है जो लिखी गई है, but we can also give other drugs like we can go for daptomycin, we can go for cotrimoxazole, we can go for clindamycin. ठीक है, पर ये सारी की ड्रग जो लाइनजोलिड जिसकी मैं बात कर रही हूँ, it is a very very expensive drug, it is IV, it has many side effects. ठीक है, तो वही बात है कि जितन, जितनी ज़्यादा ड्रग्स रेजिस्टेंट होने लगेंगे उससे महंगी महंगी ड्रग्स हमें देनी पड़ेंगी, उससे ज़्यादा महंगी ड्रग्स। सब जो ये मार्सा है ये कैसे आया? ठीक है, so it can be community acquired. Community acquired मतलब जो बिना मतलब कि जो लोगों में फैल रहा है, जो हॉस्पिटल नहीं जाते हैं। ठीक है, एंड then के, के भी हॉस्पिटल एक्वायर्ड, दोनों में डिफरेंस क्या है? जनरली क्या होता है कि हॉस्पिटल में जितने भी लोग होते हैं, ठीक है, उनको हम एंटीबायोटिक्स देते हैं, उन, उनका इंटरेक्शन होता है दूसरे बीमार लोगों से। ठीक है, तो जनरली हॉस्पिटल में जो रेजिस्टेंट है बैक्टीरिया को मिलना वो बहुत ही ईजी होता है। ठीक है, और ये फैलता भी बहुत ईजीली है। फॉर एग्जांपल अगर मुझे रेजिस्टेंस है, मुझे मार्सा है, तो मैं उसको कम्युनिटी में इतना अच्छा नहीं फैलाऊंगी जितना मैं उसको हॉस्पिटल एक्वायर्ड सेटिंग्स में फैला सकती हूँ। ठीक है, क्योंकि हॉस्पिटल में सारे लोग बीमार हैं, ठीक है, सबको बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग एंटीबायोटिक्स दी जा रही हैं। ठीक है, तो बैक्टीरिया ईजिली रेजिस्टेंस भी गेन करेगा और ईजिली फैल भी पाएगा, क्योंकि बाकी जो मरीज़ है उनकी इम्यूनिटी वैसे ही वीक है। ठीक है, तो सबसे पहले हमेशा हॉस्पिटल एक्वायर्ड स्ट्रेन्स आती हैं। एक बार हॉस्पिटल एक्वायर्ड स्ट्रेन्स फैल जाती हैं तब वो कम्युनिटी में आती हैं। ठीक है, अब क्या होता है कि कम्युनिटी में एक इंसान बीमार है और बाकी के सब मोस्टली यही होता है ना कि आपके घर में कोई एक ही बीमार होता है फिर आप बीमार होते हैं। ठीक है, हॉस्पिटल में सबके सब बीमार होते हैं तो सबके सबको कैच करना ईजी होता है, कम्युनिटी में सबको कैच करना ईजी नहीं होता है। तो सबसे पहले हॉस्पिटल एक्वायर्ड आता है, देन कम्युनिटी एक्वायर्ड आता है। ठीक है, सो आप एक चीज़ और याद रख सकते हैं कि जो staph aureus है इट लव्स सॉल्ट। आप इसको मिल्क सॉल्ट अगार में भी ग्रो कर सकते हैं। ठीक है, so we are coming to the culture medium. ठीक है, so it is beta haemolytic. ठीक है, हमने देखा था कि इसके पास बीटा हेमोलाइसिन है, ये शीप आरबीसीज को लाइस कर देता है, शीप आरबीसीज। ठीक है, इट इज़ लैक्टोज फर्मेंटिंग। ठीक है, एंड आप देख सकते हैं salt milk agar, mannitol salt agar. ठीक है, it love salt for no reason, it love salt.
ठीक है। Then we come to the staph aureus. आप देख सकते हैं इट कैन कॉज स्किन, सबसे important is was your impetigo and abscesses. It can cause something that is known as botryomycosis, ठीक है। इट कैन कॉज मायोसाइटिस, ठीक है। बट ओवरऑल आप देख सकते हैं कि अगर एक्यूट बैक्टीरियल है then it is streptococcus and overall is staph aureus. तो staph aureus is very very common. उसके बाद दूसरे नंबर पे है वी हैव स्ट्रेप्टोकोकस। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस पता होना चाहिए। It can cause osteomyelitis, most common cause, ठीक है। एंड सेप्टिक अर्थराइटिस भी कॉज कर सकता है, ठीक है। Then it can cause post operative, it can cause pneumatocele, surgical wound, this is important. It can cause abscess. इसमें यहाँ पे एपिड्यूरल एब्सेस लिखे, पर ये एब्सेस कहीं भी करा सकता है, लिटरली किसी भी पार्ट ऑफ बॉडी में करा सकता है, ठीक है। Then it can cause endocarditis, ठीक है। एंड एंडोकार्डाइटिस में अब ये देखिए IV drug users, right sided, ठीक है। अगर लेफ्ट साइडेड है then more common can be enterococcus. Enterococcus is also gram positive but it is a and other species, मतलब ये स्टैफ ऑरियस के फैमिली का या फिर स्टेफाइलोकोकस या फिर माइक्रोकॉक्सीडेसी फैमिली में नहीं आता, ठीक है। सो आप देख सकते हैं overall cause of endocarditis in IV drug users, IV drug users is important, ठीक है। देन आप देख सकते हैं कि सब एक्यूट एंडोकार्डाइटिस में we have Streptococcus viridans, Streptococcus, ठीक है। तो स्ट्रेप्टोकोकस स्टैफ को, Streptococcus Staphylococcus are very very notorious, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ड्रग रेजिस्टेंस, पहले पेनिसिलिन से रेजिस्टेंस आई क्योंकि ये पेनिसिलिन को डिस्ट्रॉय कर देता बाय पेनिसिलिन और बीटा लैक्टमेज। फिर आया मार्सा, जब हमने मेथिसिलिन देना शुरू की। मेथिसिलिन देने से क्या हुआ कि इसने क्या किया, जो अपना ये एंजाइम था इसको ही चेंज कर दिया। अब क्या है कि जो मेथिसिलिन है एंजाइम से बाइंड ही नहीं कर पा रहा, ठीक है। अब हम आते हैं पॉइंट्स टू रिमेंबर, ठीक है। सो हम ऑलरेडी सारे पॉइंट्स हम पता कर चुके हैं। Then we come to something that is known as coagulase negative staph, ठीक है। अब मैं आपको बता रही थी ना कि स्टैफ में इतनी सारी स्ट्रेन्स होती हैं, तो दो इंपॉर्टेंट स्ट्रेन्स और होते हैं, that is epidermidis and, uh, saprophyticus, ठीक है। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये दोनों को हम मैंने बताया था कि कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं staph aureus से। Staph aureus beta lactam, sorry it is, uh, beta haemolytic, ये बीटा हेमोलिटिक नहीं है, वो गोल्ड कलर का था, गोल्डन कॉलोनीज देता था, ठीक है। और क्या क्या डिफरेंसेस थे, वो मैनिटॉल फर्मेंट करता था, वो कोआगुलेज पॉजिटिव था, ये कोआगुलेज नेगेटिव है, ये याद रखना ज़रूरी है, क्वेश्चंस में कभी कभार यही दे देते हैं उठा के, ठीक है। Then अब हम आते हैं एपिडर्माइडिस में। एपिडर्माइडिस इसके नाम से ही पता चल रहा है that it is present on the skin, ठीक है। और ये बहुत ही कॉमन कंटेमिनेट होता है। कभी कभार क्या होता है, हम इंजेक्शंस वगैरह लेते हैं, बायोप्सीज लेते हैं, हम स्वॉब्स लेते हैं, तो क्या करते हैं कंटेमिनेट कर देता है। तो हो सकता है कि डिजीज़ इसने ना कराई हो पर ये प्रेजेंट होगा, ठीक है। So it is very common contaminant, ठीक है। अब इसमें दिक्कत क्या है, क्योंकि ये स्किन पे है तो ये सबके जो भी फॉरेन बॉडी है उस पर अपने आप आके चिपक जाएगा, ठीक है। तो फॉरेन बॉडी क्या कहते हैं, prosthetic joints very important, catheters very important, and ये एंडोकार्डाइटिस कराता है आर्टिफिशियली इम्प्लांटेड हार्ट वॉल्स, ये इंपॉर्टेंट है। हमने पढ़ा ना कि staphylococcus aureus endocarditis IV drug users में करता है, ये कहाँ कराता है हमारा endocarditis? On artificial implanted heart valve. आपको कुछ कुछ कीवर्ड्स आने चाहिए, ठीक है। जैसे स्टैफ एपिडर्मिडिस है, तो अगर क्वेश्चन में लिखा है आर्टिफिशियली इम्प्लांटेड हार्ट वॉल्व, तो आप डायरेक्टली एपिडर्मिडाइ-, एपिडर्मिडिस कर सकते हैं, स्टैफ एपिडर्मिडिस। तो आपको ये कीवर्ड्स याद आने चाहिए, ठीक है। Microbiology is very simple if you know the keywords, ठीक है। स्टैफ एपिडर्मिडिस की बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ये क्या है, इसके पास एक बायोफिल्म होती है। बायोफिल्म कुछ नहीं होता, ये एक पॉलीसैक्राइड्स होती है कि, की लेयर होती है जो अपने आसपास ये सिक्रीट कर देता है, ठीक है। ये अपनी कॉलोनी बनाता है, उसके आसपास बायोफिल्म सिक्रीट कर देता है सो that ये बचा रहे इम्यून सेल से और एंटीबायोटिक से। तो अगर ये बायोफिल्म बना देगा तो हमें इसको हटाना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। तो हम हमेशा प्रिवेंटिव मेथड्स ही यूज़ करते हैं, ठीक है। बहुत हम कोशिश करते हैं कि हम प्रिवेंट कर दें इसको, इसको ट्रीट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। एंड स्टिच एब्सेस में भी ये हो जाता है, ठीक है। स्टिच एब्सेस में जो भी फ्लोरा है, नॉर्मल नेचुरल फ्लोरा है जो स्किन पे प्रेजेंट है, ठीक है। इसका ट्रीटमेंट भी है वैंकोमाइसिन, और हम कोशिश करते हैं कि इम्प्लांट्स है वो बहुत ही स्टेराइल हो, ठीक है। और ये क्या करता है, कंटेमिनेंट होता है, ठीक है। Then we have, uh, saprophyticus, staphylococcus saprophyticus. ये क्या करा देता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। अगर आपको क्वेश्चन में दिया जाता है urinary tract infection, most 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 common causes E coli, पर अगर लिखा है UTI in sexually active female, तब भी E coli is most common, most common, ठीक है, ठीक है। बट आंसर सैप्रोफिटिकस भी हो सकता है, ठीक है। अब आपको कैसे पता चलेगा it is saprophyticus और not? Simple. Epidermidis, it is novobiocin resistant. Saprophyticus is novobiocin, uh, sorry, Staph epidermidis is novobiocin sensitive and Staph saprophyticus is novobiocin resistant. तो ये कीवर्ड आपको मिल गया। अब क्वेश्चन में लिखा है कि यूटीआई है सेक्सुअली एक्टिव वुमेन में और जो बैक्टीरिया है वो ग्राम पॉजिटिव है, आपको पता है वो स्टैफ्रो, स्टेफाइलोकोकस सैप्रोफिटिकस है। नोवोबायोसिन रेजिस्टेंट है, आपको पता है वो स्टेफाइलोकोकस सैप्रोफिटिकस है। So you should remember these keywords, these are very important, ठीक है। कभी कभार क्वेश्चन में ये भी दे देते हैं coagulase negative staphylococcus, so you know coagulase negative staphylococcus बहुत होते हैं, पर सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है, एपिडर्माइडिस एंड सैप्रोफिटिकस, ठीक है। So you know this now. And एक एक्स्ट्रा पॉइंट मैं आपको बताना चाहती हूँ कि स्टेफाइलोकोकस सैप्रोफिटिकस है, ये क्या करता है, यूरिएस बनाता है, ठीक है।
तो जब भी ये यूरिन में प्रेजेंट होगा तो ये यूरिया को अमोनिया में फिर से कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। अमोनिया यूरिया बनाता है, यूरिया को फिर से अमोनिया में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। So it is something an extra point. So thank you so much and very happy new year.